आपके साथ आयूशी गुपता बुलिटिंग के शुनवाद बड़ी खबर के साथ करेंगे खबर लिबनान से है अल अरेबिया के हवाले से खबर आई है कि हिजबुल्ला के शुरा काउसल ने हसन नसल्ला के भाई हाशेम सैफी अलदीन को हिजबुल्ला का नया चीफ चुल लिया है लेकिन कुछी समय बाद हिजबुल्ला की ओर से इस खबर को खारिस कर दिया गया है और कहा गया है कि हिजबुल्ला ने सैफी अलदीन को अपने राजनिते और मिलिटरी विंक का चीफ अभी तक नहीं चुना है हलाकि जब से इसराइल के हमले में हिजबुल्ला चीफ स्यद हसन नसल्ला की मौत हुई है उसके बाद से ही कयास लगाए जा रहे हैं और दुनिया के तमाम विश्यशग्यों का दावा है कि हिजबुल्ला का अगला चीफ हसन नसल्ला का भाई सैफी अलदीन बन सकता है तो यह बड़ी जानकारे हिजबुल्ला के नए चीफ का जो है दावा किया गया है हिजबुला ने अल अरबिया के दावे को खारिस्ट किया है ये बड़ी अपडेट आपको दे रहें लिबनान से हाशीम स्याफी अलदीन हसन नरसला का भाई है और अल अरबिया ने जो है हिजबुला के नए चीफ का दावा कर दिया है लिबनान में आतंकी संगटन हिजबुला के चीफ हसन नरसला की मौत के बाद अब सवाल ये उठा है कि आगे क्या हसन नरसला का बदला कौन लेगा क्या ये बदला हिजबुला लेगा या फिर इरान लेगा समझे इस रिपोर्ट में बेरूट की इमारते चीफ चीफ कर पूछ रही है क्या इनका हाल घजा जैसा होने जा रहा है लिबनान की राजधानी में यही वो जगा है जहां इसराइल ने अपने आपरेशन नियू आर्डर को अंजाम दिया और फिर पूरी धुनिया यह खबर देखकर चौक गई कि हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला की मौत हो चुकी है सवाल है कि हसन नसरल्ला की मौत के बाद अब क्या होने जा रहा है हसन नसर अल्ला का बदला कौन लेगा? क्या ये बदला हिजबुला लेगा? या इरान लेगा? एरान में पांच दिन के शोक के बाद कातीन अक्तूबर को एरान करदेगा इसराइल पर बड़ा हमला सवाल ये भी है कि क्या एरान अब इसमाईल हानिया के साथ साथ हसन नसरल्ला को मानने वालों से डबल पतला लेगा इस वक्त एरान लिबनान और घजा के बचे कुछे उन इलाकों में मातम का महौल है जो हसन नसरल्ला के अंदर इसराइल से टक्कर लेने वाली ताकत देखते थे प्रदर्शन यरूशलम और इराक से लेकर इटली तक हो रहे हैं तहरान में भी नसरल्ला के मारे जाने पर इसराइल का विरोध हो रहा है इस बुल्ला चीफ हसन नसरल्ला को हमास के बाद इसराइल का सबसे खतरनाक दुश्मन माना जाता है नसरल्ला पूरे अरफ वर्ड में अकेली ऐसी आवाज और पावर थी जो घाजा के मुद्दे पर इसराइल को लगातार चैलेंज कर रही थी अब इन तीनों जगों के लोगों में इसराइल को लेकर बहुत ज्यादा घुस्सा है तेहरान जहां से हिजबुल्ला के पावर सेंटर की बैटरी चार्ज होती रही है वहाँ नसरल्ला की मौत पर भुस्सा बहुत ज्यादा है लोग हिजबुल्ला के पीले जंडों के साथ प्रदर्शन कर रहे हैं और इसराइल से पतला लेने की मांग की जा रही है पुष्ट हम बाशीम, हमें बाइब प्तखिक बाशीम, बाइब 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 प्रदर्शन कर रहे हैं इनतगाम खेली सरी, मा इनतगाम सेद हस्बला मीगीरीम, गटन सवाल है कि क्या इरान की पब्लिक कमूल, अब वहां के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की राणनीती पर भारी पड़ेगा? क्या इरान से इसराइल की तरफ मिसाईल और ड्रोन लाँच किया जाएंगे? क्या इनकी तादाइlog सेकरो में होगी? सेकरो मिसाईल, सेकरो ड्रोन, क्या इरान इसराइल को जो ट्रेलर 13 अपरेल को दिखाया था, अब उसकी पूरी पिक्चर दिखने जा रही है जाया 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 करना है आनिया के बाद हसन नर्सला पर हमला ये सीधा साधा इरान को चैलेंज है इरान आनिया को बचाने में फेल हुआ वे हसन नर्सला को बचाने के लिए भी कुछ नहीं कर पाया लेकिन अब वो बदला लेकर इस बिज़्जती का नुकसान पूरा करना चाहता है देखे इसराइल से बदला लेने वाली इरान की लिस्ट में क्या क्या है ये सबसे बड़ा सवाल है इरान के नेता साफ साफ अपनी स्ट्राटीजी ना बताएं लेकिन ये बात साफ है कि इरान इस वक्त इसराइल की खूफी एजंसी मुसाद से बदला लेना चाहता है इरान इस वक के बंदरगाओं को तहस नहस करना चाहता है एरान इसराइल की लीडर्शिप से बदला लेना चाहता है इसमाईर हानिया के बाद हसन नसरल्ला पर हमला ये सीधा सीधा एरान को चैलेंज है एरान हानिया को बचाने में फेल हुआ و حسن نصر الله को बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर पाया लेकिन अब बदला लेकर इस बेज़ती का नफसान पूरा करना चाहता है इन गुने तर्रोर हा, तर्रोर हाई कूर वहशियाने नतीजे ये बराए बगाय इन रजीम नखाहत दाश और इन अज़ रूए इस्तीसाल हस और अर्सकरदम नतीजे ये इन इरान के टार्गेट पर इसराइल है और पिछली बार की तरह इस बार दाओं पर बहुत कुछ लगा हुआ है सवाल है कि इरान कैसे बदला लेगा? इरान किस से बदला लेगा? इरान कहां कहां बदला लेगा? इन तीनों सवाल में इरान के रणनीती चुपी है उसके फैसले ने पूरे इसराइल से लेकर अमेरिका तक सायरन बजाना शुरू कर दिया है इरान की ताकत उसके मिसाइल है इरान की ताकत उसके ड्रोन है इरान ने 13 अपरेल को भी जब इसराइल पर हमला किया था तब उसने करीब 300 ड्रोन और मिसाइल इसराइल की तरफ दागी थी इसराइल ने दावा किया थै कि उसने 98% हमलों को नाकाम कर दिया था लेकिन ये भी गौर करने वाली बात है कि एरान ने हमले से पहले बता दिया था कि वो हमला करने वाला है यानि इसराइल के पास रियाक्ट करने या कहें कि मिसाइलों और ड्रोन को रोकने का टाइम था क्या इस बार उसे एरान ये आसान आप्शन देगा? सबसे बड़ा सवाल क्या नेतन याहू इरान का टार्गेट नम्मर वन बन चुके हैं? क्या नेतन याहू के बाद उनके रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट टार्गेट नम्मर दो है? और क्या इसराइल की खुफिया एजनसी मुसाथ की निदेशक डेविट बर्निया टार्गेट नम्मर तीन है? इरान की नजर अमेरिका पर भी है और अगर इरान के जवाबी हमलों में अमेरिका दखल देता है तो खाड़ी में मौझूद अमेरिकी सेन ने अट्दो पर भी इरान के मिसाइलों की बरसाथ हो सकती है ये बात अमेरिका ने इसराइल को भी बता दिये और उसके हिसाब से पांटगन ने भी अपनी तैयारी शुरू कर ली है बड़ी बात यह है कि बाइडन ने कहा है कि वो सीज़ फायर चाहते है इरान के सुप्रीम लीडर अली खाम ने क्या ओडर देंगे इरान के नए राजपती मसूद पेज़ुश्कियान क्या करेंगे इस पर बहुत से सवाल है लेकिन इरान का मूड समझना है तो इरान के लोगों का मूड समझने की जरूरत है देखे रिपोर्ट असन नसरल्ला की मौट से करीब दो महीने पहले इरान के सुप्रीम लीडर अली खाम ने ही कह चुके हैं कि इसमाईल हानिया के खून का बदला जरूर लेंगे लेकिन अगस्त में इरान की धंकी के बाद सितंबर का महीना खत्म हो चुका है इसलिए इरान ने अगर अब भी जवाब नहीं दिया तो इरान की इजएगी मिल जाएगी तुर्की ने भी कहाए कि नसरल्ला की मौट इरान के लिए बहुत बदा जट्टा है एक स्रारा इरनки सुप्त्रीम लिडर अलिक्तने क्या अडर ए ओल एगे राड़ में एक है ए 충ाछ से सर्भ भयत क्या करेंगे इस पर बहुत से सवाल है लेकिन इरान का मूट समझना है तो इरान के लोगों का मूट समझने की जरूरत है इरान की सड़कों पर बैनर और पोस्टर लगे है इरान की बड़ी बड़ी इमारतों पर इसराइल को ड्रोन अटैक से तभा करने वाली बाते लिखी है इस पोस्टर को देखिए लिखा है कि इसराइल अगले 25 वर्षों तक बाकी नहीं रहेगा इसलिए इस बार इसराइल की लिडर्शिप पर इरान की नजर है इसलिए सवाल है कि क्या इसराइल की परधान मंतरी बेनियमीन नेतनियाहू एरान का टारगेट नमबर वन बन चुके है क्या नेतनियाहू के बाद उनके रक्षा मंतरी यॉव गैलन टारगेट नमबर दो है और क्या इजराईल की खुफी एजनसी मुसाद के निदे शक, देविड बरनिया टागेट नम्बर तीन है अगले 24 गंटे इजराईल, एरान, लिबनान और पूर फलिस्तीन के लिए बहुत खत्रे से बरे हैं गाजा में बम लगतार फट रहे हैं, लिबनान में भी इजराईल लगतार बम गिरा रहा है अब इस युद्ध का दाइरा खान यूनस और रफा की कलियों से आगे बढ़कर बेरूत और तहरान तक जा पहुँचा है सब जानते हैं कि इरान जवाब जरूर देगा, क्योंकि 13 अबरेल को इरान ऐसा कर चुपा है सवाल बस वक्त का है, जिसका फैसला इरान के सुप्रीम कमांडर अली खामनी करेंगे हसन नरसला का शव मलबे से निकाल लिया गया है और आज उसका अंतिम संसकार हो सकता है इस बीच बताय गया है कि उसके शरीर पर चोट के निशान नहीं मिले तो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही है कि शरीर पर अगर चोट के निशान नहीं है तो फिर उसकी मौत की वज़े क्या बनी आखिर कैसी हुई नरसला की मौत इसी पर देखे हमारी ये स्पेशल डिपोर्ट नहीं चोट के निशान क्या बनी हसन नस्रुल्ला की मौत की वज़ा लेबनान में शुकरवार शाम गुए हवाई हमले में मारे गए हजबुल्ला प्रमुक हसन नस्रुल्ला का शब बरामत कर लिया गया समाचार एजनसी रॉइटर्ज ने सूत्रों के हवाले से बताया कि बेरूत में इसरुल्ली हवाई हमले के बाद मल्बे में बदले बंकर से काफी खोच के बाद आतर नस्रुल्ला के शरीर पर सीधी चोट का निशान या कोई घाव नहीं मिला उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि ब्लास्ट के बाद दम घुटने और ट्रॉमा से नस्रुल्ला की मौत हो गई रसल इसरुल्ल के और से हमले के बाद यही दावा कर दिया गया था कि उतने नस्रुल्ला को मार गिराया हिस्बुल्ला निशनिवार को बयान जारी कर नस्रुल्ला की मौत की पुष्टी भी की थी इस्रुल्ली आर्मी ने खुकिया सूचनाओं के अधार पर किये गए सीक्रेट ओपरेशन में शुकरवार को से अंडरग्राउंड भूमिगत बंकर पर हमला किया था जहां नस्रुल्ला और कई दूसरे हिस्बुल्ला कमांडर बैठक कर रहे थे ये बंकर दक्षण बेरूत के एक व्रेस्ट सड़क से 60 फीट नीचे होने का दावा किया गया था 64 साल का नस्रुला दुनिया के सबसे ताकतवर सशस्त्र संगठनों में एक हिस्बुल्ला का नेत्रत्व बीते तीन दशक से संभाल रहा था इसराइल रक्षाबल ने हिस्बुल्ला की मौत के बाद भी लेबनान में हमले जारी रखी है इसराइली सेना लगातार लेबनान खासतोर से तक्षुनी लेबनान में बम बरसा रखी है और इरान से इसराइल को जिराने वाली खबर है इरान का पूरा मिसाइल गोदाम एक्टिव कर दिया गया है लेकिन इन सब के बीच सौधी अरब जो है खबरों में वारल हो गया है खबर ऐसी है कि पूरा अरब वर्ल्ट हैरान है देखे रिपोर्ट इरान का एलान अब जंग लड़ेंगे 57 मुस्लिम देश 32 साल तक हिजबुल्ला का चीफ रहा 64 साल का हसन नसलला मारा जा चुका है लेबनान से लेकर इरान तक नसलला की मौत पर 5 दिन तक का मातम मनाया जा रहा है इस बीच इरान के सुप्रीम लीडर अली खामने को गुप बंकर में पहुँचा दिया गया है इरान को डर है कि नितन्याहू के निव ओडर अपरेशन के तहट का इस्राइली सेना इरान के सुप्रीम लीडर खामने को भी नरसलला की तरह मार सकते है हालात ये हो गए है कि इरान ने अब इसलाम के नाम पर मुस्लिम काट खेलने की कोशिश की है इरान अब पूरे मिडल इस्ट और अराव वैल्ड में ये डर पैदा करने की कोशिश कर रहा है कि आज इसराइल हिर्बुल्ला को तवा कर रहा है कल इरान को बरवाद करेगा और फिर किसी और मुस्लिम देश को इसराइली सेना तवा करेगी इसलिए भैतर है कि स charisma किस सवी सप्तावन मुसलिम देश मिलकर इसराइल से जंग में मिकावला करें लेकिन सवाल उड़ता है कि क्या सपतावन मुसलिम देश मिलकर इसराइल पर हमला करने की हिम्मत दिखा सकते है हम आपको हमाज हिजब ल्ला हूती और एरान से जुड़ी इस ख़वर में ऐसे हैरान और दिल्चस्क करने वाली जानकारी देने जा रहे है जहां आपको पता चलेगा कि इसराइल ने कैसे जवर्दस्थ हमलों से लेकर इरान के इसलामिक जंग की धर्जिया उड़ा कर रग दी है हिजब ल्ला चीफ नसल्ला के मारे जाने के बाद से इरान हिजब ल्ला की बुरी तरह से किरिकिरी हो रही है हिजबुला चीफ हसन रसला की लाश हमला होने के 20 घंटे बाद मिल पाई है तब जाकर हिजबुला ने उसकी मौत की पुस्टी की है इस्राइली फाइटर जेट ने 80 टन बमों से धमाके किये थे जिसकी वजा से लाशों के चीतरे उड़ गए थे इधर इजबुला चीफ से लेकर हिजबुला के 17 टॉप कमांडर मारे जा चुके है हालात ये हो गए है कि घातक और लंबी दूरी मिसालों से इजबुला करने का प्लैन पूरी तरह से तबा हो गया है दावा किया जरा है कि नसला के साथ सार इरान की आया जीसी का डिप्टी कमांडर अबार निलफो रूसन और हिजबुला के कम से कमाज कमांडर मौके पर ही मारे गए है हालात ये हो गए है कि हिजबुला के पास रॉकेट मिसाल डौन भरे पड़े हैं लेकिन कोई इसरायल पर हमला करने का आदेश देने वाला नहीं बचा है इधर इरान को डर है कि अगर इसराइल पर इरान ने हमला किया तो इसराइल अमेरिका के साथ मिलकर इरान पर चारों तरफ से हमला कर देगा इदर हिजबुल्ला की तرف से इस्राइल पर हमला कैसे होगा हमला कहां से होगा और कौन से हत्यार से इस्राइल पर हमला किया जाएगा इस पर जन्गी फैसला लेने वाला एक भी टॉप कमान्डर जिन्दा नहीं बचा है हिजबुला इस वक्त बिना दात और नाखनों वाला शेर बनकर रह गया है इरान इराग सीडियाल यमन चार देशों पर नियू ओरडर हमला इधर इरान तेजी से अब हिजबुला से जादा खुद को बचाने में जुड़ गया है इसके पीछे की सबसे बड़ी वज़ा है कि कई मुस्लिम देश इसराइल के साथ मिल चुके है जिसकी पुकता कवर इससे पहले इरान के पास नहीं थी लेकिन 27 सितंबर दिन शुकरवार को यूएन में भाशर के दोरान पियन नितन याहू ने अपने दौन हाटों में एक ऐसी तस्वीर पकड़ी हुई थी जिसमें साफ साफ दिखाई दे रहा था कि अगलाट तार्गेट चारदेश होने वाले है नेतन याउन एरान, एराक, सीरिया और यमन को दुनिया के लिए भी शाब बताया है और इसके खात में की कस्मेक हाई है साओी अराब मिस्टर सुड़ाम का, एरान लेमनान से धोका नेतन याहू ने यूएन में जिस हरे रंगवाले नक्षे को दुनिया को दिखाया था उससे सबसे जादा हैरान एरान, हिजबुल्ला, हूती और सीरिया के लड़ाके हुए है एरान को विश्वास नहीं हो रहा है कि आके तीन मुस्लिम देश इसराइल के साथ क्यों खड़े है नसला की मौत से खौफ इसराइल के साथ आए तीन मुस्लिम देश पीम नेतन याहू ने यूएन में एक नक्षे को दिखाया जो हरे रंग से रंगा हुआ था इस हरे रंग वाले नक्षे में भारत समेथ तीन ऐसे मुस्लिम देश दिखाए गए है जिनके बारे में नेतन याहू का दावा है कि ये इसराइल के दोस्त है नेतन याहू ने जिन तीन मुस्लिम देशों को अपना दोस्त बताया है वो है साउधी अरब, मिस्र और सुडान हिरानी की बात तो ये है कि साउधी अरब मिस्रों सुडान के बारे में माना जा रहा था कि ये हमास, हिजबुल्ला और हुती के ऊपर इस्राइली हमलों का विरोध करते हैं ऐसे में इरान जिन 57 मुसलिम देशों के दम पर इस्राइल से जंग करने की सोच रहा है उसे नेतनियाओ के हाथ में मौजू हरे रंग के नक्षे ने खत्म कर दिया है इरान बुरी तरह से फज गया है इरान ने गुप्त सुरंगों और बंकरों में हजारों मिसाइलों रॉक इंड डोन को भर रखा है जिसकी इस्राइल को भनग लग चुकी है इरान को अब ये डर सता रहा है कि सुरंगों में मौजूद उसकी बैलेस्टिक मिसाइलों को इस्राइली सीना कहीं उड़ाना दे कुछ दावों के मताबिक दो लाक से जादा मिसाइले इरान के पास है जब कि इरानी डोन के बारे में इस्राइली सीना को भी अंदाजान नहीं है कि वो कितनी संख्या में है लेकिन इस्राइल ने अपनी हमले की नीती से दिखा दिया है कि हम हतियार चलाने वाले दिमाग और हातों को पहले तभा करेंगे ताकि तुम हतियार चलाने लाइक ही ना बचो इसके बावजूर्द खामी नहीं को लगता है कि हिजबुला जंग जीज सकता है नसर अला के मनने से पहले खाम नहीं इसी तरह की लंबी-लंबी डिंगे मार रहे थे जनल मार जंग जबड़ ही एकामीue लियार की ऽामी शाज़ा ही हिजबुला के नहीं कि तरह करता है जनरल मारो जंग जीतो, कमांडर मारो को हराम मचाओ इसराइल ने गाजा जंग से सवक लेकर हिजबुल्ला के खिलाब एक फॉर्मुला खूब इस्तिमाल किया है जनरल मारो जंग जीतो, कमांडर मारो को हराम मचाओ इसराइल ने हिजबुल्ला के टॉप कमांडरों को मार कर संगंटन के मनोवल को तोर कर रख दिया है इसराइल ने सबसे पहले हिजबुल्ला के अजीज यूनिट के कमांडर मुहमान नसर को धेर किया इसके बार नसल यूनिक के कमांडर समी तालिव अब्दुल्ला को मार गिराया रॉकेट और मिसाल डिविजन के कमांडर इबराहिम कुवेसी को बेरूत में मारा इसराइल पर रॉकेट बरसाने वाले कमांडर ब्राहिम मुहमत को मारकर इसराइल ने हिजबुल्ला के हवाई हमलों की छम्ता को सीमित कर दिया इसके बार राइडवान फोर्स के कमांडर इब्राहिम अकील को मारा उससे पहले रड़नितिंग यूनिट के प्रमुक फुहाद शुकर को बेरूत में धेर किया इसराइल पर हमला हिजबुल्ला के दक्षिनी फ्रेंट से हो रहा था सबसे पहले इसराइल ऐसी फ्रेंट के प्रमुक अली कराकी को मौत के घाट उतारा उसकी मौत की वज़ा से इसराइल पर हिजबुल्ला के हमलों में भारी कमी आई इसके बाद कमांडर विस्तम अलतवील को मार गिराया राइड वान फोर्स को टेनिंग देने वाले अबू हसन समीर को मौत की नीच सुलाया इसराइल पर निग्रानी करने वाले इरियल यूनिट के कमांडर मौमद हुसेन को मार कर इसराइल ने संगठन की तागत को बेहत कमजोर कर दिया 27 सितंबर को इसराइल ने बेरूत में हिजबुल्ला के सरगना हसन अरसला को मार कर हिजबुल्ला की कमर तोड़ कर रख दी है अब ऐसे हालात में रान क्या इसराइल से हिजबुल्ला चीफ की मौत का बदला लेने की हिम्मत चुटा पाएगा ये अपने आप में बड़ा सवाल है हिजबुल्ला के पूर्वचीफ असन नरसला का आज अन्तिम संसकार किया जौश सकता है सावधी मीडिया के हवाले से खबर है कि अन्तिम संसकार के समयी नरसला के उत्रादिकारी की भी गोशना हो सकती है यारी नरसल्ला के अंतिम संसकार के तुरंत बाधी हिजबुला अपने नय चीफ का एलान कर देगा कुछ रिपोर्ट्स में ये दावा किया गया है कि नरसल्ला के चचेरे भाई हाशे में सफिद्दिन हिजबुला का नया चीफ बन सकता है आपको बता दे कि सफिद्दिन नसल्ला और नईम कासिम के बाद के तौप तिन नेताओं में शामल है इसके साथ ही वो हिजबुला के राजनितिक मामलों की देखरे करता है वो हिजबुला की जिहाद परिशद का भी सदस्य है तो यह बड़ी जानकारी सौधी मीडिया के हवाले से यह खबर जहां पर अंतिम संसकार के बाद आज उत्राधिकारी का एलान कर दिया जाएगा यह बड़ी जानकारी निकल करते सामने आ रही है